नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sunshine softnet में। आज के इस video में हम लोग देखेंगे किस तरह से आप जो है ICDS Cas commcare में जो है गर्भवती महिलाओं का जो है पंजीकरण करते हैं। तो अगर आप कभी भी टीएचआर बांटे होंगे या फिर अगर शुरुआत किए होंगे तो यहाँ पर आप टीएचआर सेक्शन में जाइएगा और टीएचआर वितरण में, तो यहाँ पर जो है बच्चों का आ जाता है, धात्री महिलाओं का आ जाता है, लेकिन गर्भवती महिलाओं का नहीं आता है। तो इसके लिए जो है आपको जो है ICDS Cas में गर्भवती महिलाओं का पंजीकरण करना होता है। तो गर्भवती महिलाओं का पंजीकरण करने के लिए आपको जाना होगा परिवार प्रबंधन में और उसके ऊपर क्लिक करना होगा। फिर आपको जिस परिवार की महिला का गर्भवती पंजीकरण करना है उसके परिवार के ऊपर क्लिक करना होगा। तो जैसे कि हम जो है यहाँ पे मोहम्मद शहनवाज इसके ऊपर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। फिर हम जाएंगे परिवार के सदस्यों की लिस्ट। इसके द्वारा जो है हमें जो है इस परिवार में जितने भी सदस्य होंगे उस उनका जो है लिस्ट यहाँ पर शो होगा। तो जैसे कि हमें जो है यहाँ पर एक महिला है सूफिया परवीन, इनका गर्भवती पंजीकरण करना है, तो इन महिला के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। उन महिला के नाम के ऊपर क्लिक करने के बाद जो है कुछ इस प्रकार का यूजर इंटरफेस आएगा। यहाँ पर महिला का जो जन्मतिथि आ जाएगा, महिला का आयु आ जाएगा और अगर आधार नंबर यहाँ पर दिए होंगे तो आधार नंबर आ जाएगा। फिर हम आगे बढ़े पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर सबसे ऊपर में सदस्य की जानकारी बदलना, सदस्य की फाइल बंद करना और देखिए यहाँ पर तीसरा नंबर में है गर्भावस्था पंजीकरण। गर्भावस्था पंजीकरण पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से जो है उनका गर्भावस्था पंजीकरण होगा। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर कुछ सवाल जिसे पूछ रहा है, पेशाब जांच से गर्भ का पता चला, अगर इसके द्वारा पता चला होगा तो हाँ पर क्लिक करना, अगर नहीं पता चला है तो नहीं पर क्लिक करेंगे। फिर उसके बाद जो है दूसरा ऑप्शन पूछ रहा है, माहवारी के न होने से गर्भ का पता चला तो हाँ पर क्लिक करना है। अगर आप नहीं पर क्लिक कीजिएगा तो फिर ये पूछेगा कि हॉस्पिटल में जांच के द्वारा गर्भ का पता चला, तो अगर हॉस्पिटल में जांच के द्वारा गर्भ का पता चला है तो इसमें हाँ करना है। तो जैसे कि अभी हम जो है यहाँ पर इससे इसे चेक करेंगे, हाँ माहवारी के न होने से गर्भ का पता चला। फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर जो है एक नंबर आएगा जिससे आपको जो है उनके एमसीपी कार्ड पे जो है लिखना होगा, जो टीकाकरण कार्ड होता है उसके ऊपर आपको ये नंबर लिखना होगा, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्या अंतिम माहवारी एलएमपी की जानकारी है, तो यहाँ पर हाँ पर क्लिक करना है और फिर आगे बढ़ना है। फिर यहाँ पर एलएमपी का जो है डेट यहाँ पर डालना होगा। तो यहाँ पर जो है इनका एलएमपी का जो डेट है वो है पाँच चार दो हज़ार बीस, पाँच चार 2020। ये डेट डालने के बाद एलएमपी का डेट डालेंगे, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। फिर यहाँ पर प्रसव की संभावित तिथि जो है ईडीडी यहाँ पर बता रहा है, इसे आप नोट कर सकते हैं या फिर ये बाद में भी देख सकते हैं, ठीक है। ये प्रसव की संभावित तिथि है, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ेंगे। अब ये पूछ रहा है क्या सूफिया परवीन पहली बार गर्भवती हुई है? अगर उनका कोई पहले से बच्चा नहीं है तो आपको हाँ पर क्लिक करना होगा। अगर पहले से कोई बच्चा होगा तो नहीं पर क्लिक करेंगे, क्योंकि इनका पहले से एक बच्चा है तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। क्या महिला का पहले कभी गर्भपात हुआ था? तो नहीं, नहीं हुआ था। अगर हुआ होगा तो हाँ पर क्लिक करना है, अगर नहीं हुआ है गर्भपात तो नहीं पर क्लिक करना है। फिर आगे बढ़ेंगे। फिर पूछ रहा है क्या कभी लाभार्थी के किसी बच्चे की मृत्यु हुई थी, जन्म के बाद मृत्यु हुई या फिर मृत पैदा हुए? तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे। अगर ऐसा हुआ होगा तो आपको हाँ पर क्लिक करना है। इनका ऐसा कुछ नहीं हुआ तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे। फिर आगे बढ़ेंगे। पिछला प्रसव कितने साल पहले हुआ था? तो करीब दो साल पहले। फिर हम आगे बढ़ेंगे। क्या इस महिला ने पिछले गर्भावस्था के दौरान टीटी की सुई लगवाई थी? तो हाँ, हाँ पर क्लिक करेंगे। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या पिछली बार प्रसव पूरे समय पर हुआ था? अगर समय पर हुआ था तो हाँ पर क्लिक करना है, अगर समय पर नहीं हुआ था तो नहीं पर क्लिक करना है। तो हम यहाँ पर हाँ पर क्लिक करेंगे, समय पर हुआ था। फिर आगे बढ़ेंगे। प्रसव के दौरान या प्रसव के बाद कोई कठिनाई हुई? तो अगर कोई कठिनाई होगी तो हाँ पर क्लिक करना है, अगर नॉर्मल होगा तो नहीं पर क्लिक करना है। फिर आगे बढ़ेंगे। पिछले प्रसव का प्रकार सामान्य या फिर बड़ा ऑपरेशन? तो सामान्य है। फिर हम आगे बढ़ेंगे। अगर ऑपरेशन के द्वारा होगा तो आपको जो है बड़ा ऑपरेशन पर चेक करना होगा। फिर आगे बढ़ेंगे। प्रसव कहाँ किया गया, घर में, हॉस्पिटल में या फिर किसी यात्रा के दौरान? तो अगर घर में प्रसव हुआ होगा तो घर में क्लिक करना है, अगर हॉस्पिटल में हुआ होगा तो हॉस्पिटल में क्लिक करना है। जैसे इनका जो है घर में प्रसव हुआ था पिछला प्रसव, तो हम घर पर क्लिक करेंगे। अगर हॉस्पिटल में होता है तो यहाँ पर हॉस्पिटल में क्लिक करना होगा। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या महिला के पास मोबाइल नंबर है? अगर महिला के पास मोबाइल नंबर होगा तो हाँ पर क्लिक करना है, अगर नहीं है कोई मोबाइल नंबर तो नहीं पर क्लिक करना है, ठीक है। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या सूफिया परवीन का बैंक में खाता है? तो अगर उनका कोई बैंक में खाता होगा तो हाँ पर क्लिक करना है, अगर नहीं है तो नहीं पर क्लिक करना है, ठीक है। तो हम जो है यहाँ पे नहीं पर क्लिक करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे। फिर ब्लड ग्रुप, ब्लड ग्रुप उनका जो भी होगा, अगर उनका ब्लड ग्रुप आपको पता है तो आपको उस यहाँ से सिलेक्ट करना है जो भी ब्लड ग्रुप है। अगर नहीं पता है आपको तो पता नहीं पर क्लिक करना है, फिर आगे बढ़ना है।
क्या लाभार्थी के पास M C T S I D है? तो अगर M C T S I D होगा तो हाँ पर क्लिक करना है। अगर आप हाँ पर क्लिक कीजिएगा तो फिर वहाँ पर आपको M C T S I D मांगेगा। अगर आपके पास M C T S I D नहीं है तो आपको नहीं पर क्लिक करना है, ठीक है। फिर आगे बढ़ना है। फिर पूछ रहा है क्या लाभार्थी के पास R C H I D है? तो अगर उनके पास R C H I D होगा टीकाकरण कार्ड पर तो हाँ पर क्लिक करना है। अगर कोई भी R C H I D जो है नहीं होगा तो नहीं पर क्लिक करना है। हाँ पर क्लिक कीजिएगा तो फिर R C H I D मांगेगा और हमारे जो क्षेत्र में ये जो हॉस्पिटल वाले वो कोई R C H I D नहीं लिखते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये उपलब्ध नहीं है R C H I D, तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। अब ये कह रहा है फॉर्म समाप्त करने के बाद कृपया गृह भ्रमण की सूची की समीक्षा करें, तय करें कि आज इस लाभार्थी के लिए प्रसव पूर्व तैयारी वाला भ्रमण तुरंत करना है या नहीं, ठीक है। तो हम ठीक है पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। फिर जो है यहाँ पर समाप्त का ऑप्शन आ गया तो समाप्त के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे ये फॉर्म सेव हो जाएगा। अब इस फॉर्म को सेव हो गया है तो इसका मतलब ये हो गया कि इनका जो गर्भावस्था पंजीकरण है वो हो चुका है। अब हमें गृह भ्रमण वाले फॉर्म में जाना है और यहाँ पे उनका नाम होगा, गर्भवती का आ जाएगा। ये देखिए गर्भवती वाला है, तो यहाँ पर देखिए इनका नाम आ रहा है सूफिया परवीन मोहम्मद शाहनवाज, जिनका अभी अभी जो है हमने पंजीकरण किया था, गर्भावस्था पंजीकरण किया था। अब जो है पंजीकरण करने के बाद आपको तुरंत गृह भ्रमण का फॉर्म भी भरना है, ठीक है। आज भ्रमण करें, फिर आपको आगे बढ़ना है। फिर यहाँ पर प्रसव पूर्व की तैयारी, फिर यहाँ पर जो है पूछ रहा है सूफिया परवीन के प्रसव की संभावित तिथि है दस एक दो हज़ार इक्कीस, ठीक है। वह गर्भावस्था के चार चौथे माह में है, क्या ये सही है? तो हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या सूफिया परवीन का बैंक में खाता है? तो नहीं, अभी हमारे पास इनका खाता उपलब्ध नहीं है तो हम नहीं पर क्लिक करेंगे। अगर खाता उपलब्ध हो जाएगा तो बाद में इनका खाता डला सकता है, ठीक है। फिर जो है ब्लड ग्रुप पता नहीं। फिर ये पूछ रहा है इस गर्भवती महिला को जारी की गई कुल आईएफए की गोली, आईएफए की गोली यानी कि आयरन फोलिक एसिड की गोली। अगर आप कोई भी आईएफए की गोली इन्हें देते हैं तो आपको जो है उनका संख्या डालना है, जैसे कि हम यहाँ पर तीस डाल देते हैं। फिर आगे बढ़ेंगे। गर्भवती महिला को जारी की गई कुल आईएफए की गोलियाँ तीस, ठीक है। अब यहाँ पर पूछ रहा है गर्भवती महिला को आईएफए की गोली की जानकारी दी, तो हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या गर्भवती महिला आईएफए की गोलियाँ ले रही है? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। पिछले सात दिन में लाभार्थी ने कितनी आईएफए की गोलियाँ खाई है? तो सात दिन में हर दिन जो है एक खाना है, तो सात दिन में जो है सात गोली। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या वह दोपहर में आराम कर रही है, रात में आठ घंटे और दिन में दो घंटे? हाँ, उन्हें सलाह देना है कि रात में जो है आठ घंटे जो है आराम करना है और दिन में दो घंटे। फिर आगे बढ़ेंगे।
क्या वह अतिरिक्त भोजन खा रही है? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या वह आयोडीन युक्त नमक का उपयोग कर रही है? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या परिवार ने प्रसव कराने के लिए पैसे की बचत शुरू कर दी है? हाँ पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। क्या वह अपने टीकाकरण कार्ड एवं मातृ एवं शिशु सुरक्षा कार्ड का ख्याल रखती है? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। क्या महिला का टीकाकरण कार्ड, मातृ एवं शिशु सुरक्षा कार्ड उपलब्ध है? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। प्रसव पूर्व जांच एक प्राप्त हुआ? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। प्रसव पूर्व जांच की तिथि भरें। फिर हम जो है यहाँ पर प्रसव पूर्व एक की जांच की जो तिथि है वो डालेंगे यहाँ पर। फिर प्रसव पूर्व जांच कहाँ हुआ, सरकारी या प्राइवेट? तो सरकारी में हुआ है। फिर आगे बढ़ेंगे। रक्तचाप सामान्य है। फिर आगे बढ़ेंगे। सिस्टोलिक रक्तचाप, तो यहाँ पर जो है सिस्टोलिक रक्तचाप डालना है। फिर आगे बढ़ेंगे। सिस्टोलिक रक्तचाप नीचे का अंक, तो नीचे वाला हमें डालना है, तो नीचे वाला है इनका 52। हालांकि हालांकि ये जो है लो है, ये करीब 80 के करीब होना चाहिए था, लेकिन ये लो है इनका। फिर ये पेट की जांच की कि नहीं की, तो की। फिर आगे बढ़ेंगे। वजन किलो में इनका वजन डालना है। हेमोग्लोबिन, अगर हेमोग्लोबिन आपको मालूम है तो डालिए, अगर नहीं मालूम है तो फिर आगे बढ़िए। कोई दिक्कत पाई गई? नहीं। टीटी बूस्टर प्राप्त हुआ? हाँ। फिर टीटी बूस्टर की तिथि भरें, चौबीस आठ दो हज़ार बीस। क्या आपने aaganwadi केंद्र से लाभार्थी को टीएचआर लेने के लिए सलाह याद दिलाया? हाँ। फिर आगे बढ़ेंगे। आप जो है यहाँ पे समाप्त के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, जिससे ये फॉर्म सेव हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, परिवार प्रबंधन में जाकर सबसे पहले गर्भावस्था का पंजीकरण करना है। पंजीकरण समाप्त होने के बाद जो है आपको गृह भ्रमण कर लेना है। अब यहाँ पर देखो नीचे में आइएगा टीएचआर में, टीएचआर के मॉड्यूल पर और टीएचआर वितरण, तो यहाँ पर जो है उनका देखिए नाम शो होगा। ये देखिए सूफिया परवीन, ये देखिए गर्भवती का जो है यहाँ पर बड़ा मुंह वाला जो है चेहरा होता है, तो ये गर्भवती है, ये बच्चा हो गया, और ये जो है धात्री का निशान है, ठीक है। तो इससे आपको पता चल सकता है कि ये कौन सा बच्चा वाला है, कौन सा गर्भवती है, कौन सा धात्री है। तो यहाँ से जो है आप देखिए पहले जो है ये नहीं आ रहा था गर्भवती वाला, अभी हमने एक पंजीकरण किया तो यहाँ पर जो है शो होने लगा।
तो कुछ इस प्रकार से जो है आप जो है ICDS Cas में जो है गर्भावस्था पंजीकरण कर सकते हैं। तो I hope कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। अगर आपको इस video से कुछ सीखने को मिला है तो आप हमें इस video के नीचे लाइक के बटन पर प्रेस करके लाइक कर सकते हैं। एंड अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. Bye bye.